आज विधानमंडल में बजट सत्र के दौरान बजट पेश किया गया। Tarkishore प्रसाद ने दो लाख सैंतीस हज़ार करोड़ का जो बजट था वो पेश किया, जिसमें ख़ास तौर पर उन्होंने सौ जो करीब सौ करोड़ का की जो स्कीम है वो व्यय पर खर्च की बात बताई है और उन्होंने कहा है कि स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय पर एक लाख सैंतीस हज़ार चार सौ साठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे इस वित्तीय वर्ष के दौरान। यानी पिछले बार की अपेक्षा अगर देखा जाए तो इस बार के बजट में करीब आठ दशमलव आठ आठ फीसद तक की बढ़ोतरी की गई है, जो अपने आप में माना जा रहा है। Tarkishore प्रसाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यह बात साफ तौर पर कही कि पिछले बार की अपेक्षा इस बार जो बजट को दस परसेंट बढ़ाने की बात की जा रही थी, कोरोना की वजह से इसमें दस परसेंट की बढ़ोतरी नहीं की जा सकी है, लेकिन कोशिश यही थी कमोवेश के दस परसेंट इसे बढ़ाया जाए और इसका जो आ, जो पूरा वैल्यू हो वो करीब दो लाख चालीस करोड़ के दो लाख चालीस हज़ार करोड़ के करीब का हो। तो ऐसे में लेकिन बा, बात ये निकल कर आती है कि कोरोना के वक्त में जिस तरीके से आ, जो विकास की गति धीरी हुई उसकी वजह से ये बजट जो है करीब दो परसेंट के लगभग जो था वो कम रह पाया है। करीब एट पॉइंट एट एट फीसद का की बढ़ोतरी इस बार की गई है। वहीं अगर फोकस की बात की जाए तो राज्य सरकार का फोकस अपने छः सूत्री प्रोग्राम के तहत है और उसी में उसमें सारी चीज़ें कवर की जा रही हैं। छः सूत्री प्रोग्राम की अगर बात की जाए तो उसमें शिक्षा, ग्रामीण विकास, समाज कल्याण, ग्रामीण कार्य विकास, स्वास्थ्य, इन सभी विषयों को छुआ गया है। पथ निर्माण को ध्यान में रखा गया है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो नगर विकास एवं आवास विभाग, इन सभी को शामिल किया गया है। हर घर नल पहुंचे और लोगों के जीवन स्तर में बढ़ोतरी हुई, इस बात का भी ध्यान रखा गया है। इस बार के बजट में कृषि विभाग के इस बजट में कृषि पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। ये ध्यान रखा जा रहा है कि कृषि में ज़्यादा विकास हो ताकि जो किसानों के जीवन स्तर में सुधार हो, किसानों की आय बढ़े और इस लोक सेवा, स्वास्थ्य और अभियंत्रण विभाग को भी इस बजट में शामिल किया गया है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि किस तरीके से जो बजट का प्रारूप है वो किस तरीके से आवंटित किया गया है। इसमें शिक्षा विभाग को बाईस फ़ीसद पूरे बजट से बाईस फ़ीसद जो सौ करोड़ का जो बजट इस बार जो व्यय पर खर्च करने की बात कही जा रही है उसमें से उसमें से बाईस फ़ीसद जो है वो शिक्षा पर खर्च किया जाएगा। यानी सबसे बड़ा बजट अगर देखा जाए तो शिक्षा का ही बजट रहेगा। इसमें बाईस हज़ार एक सौ अंठानवे करोड़ रुपए इस पर खर्च किए जाएंगे और इसका टोटल प्रतिशत बाईस दशमलव दो शून्य रहेगा। ग्रामीण विकास राज्य सरकार की सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बजट में इसमें रखा गया है और इसमें सेकंड नंबर पे इसे रखा गया है और पंद्रह हज़ार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए इस मद में खर्च किए जाएंगे। ख़ास तौर पर Tarkishore prasad ने इन दोनों ही विषयों को ध्यान में रखते हुए कहा कि हमारी कोशिश ये है कि शिक्षा और ग्रामीण विकास ये हो सके, ग्रामीण विकास के ज़रिए जो है गाँवों गाँव की जो स्थिति है उसमें सुधार किया जाए। समाज कल्याण विभाग को आठ हज़ार एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए के खर्च का जो स्कीम है वो बनाई गई है। ग्रामीण विकास को सात हज़ार सात हज़ार नौ सौ पचास करोड़ रुपए दिए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग इसमें पाँचवें नंबर पर है। बिहार के स्वास्थ्य विभाग को बेहतर बनाने के लिए जो है Tarkishore prasad ने कहा कि हम इस पर सबसे ज़्यादा खर्च करने कर रहे हैं और सात दशमलव चार फीसद का पूरा जो कुल व्यय है सौ करोड़ का, उसमें से सात दशमलव चार फीसद इस विभाग को दिया गया है। तो ऐसे में कुल मिलाकर जिस तरीके से आज वित्त मंत्री और डिप्टी सीएम Tarkishore prasad ने अपना बजट पेश किया, उन्होंने उन्होंने ये बात साफ तौर पर कही कि हम जिन चीज़ों को लेकर विकास की गति आगे बढ़ाना चाह रहे हैं वो इस बार पूरे किए जाएंगे। सात जो उनके निश्चय हैं उन्हें पूरा किया जाएगा और सात निश्चय को पूरा करने के लिए जो सा, सात निश्चय पार्ट वन में जिन चीज़ों की कमी रह गई है उन्हें दूसरे सात निश्चय में पूरा करने की जो कोशिश है वो होगी और इन पाँच सालों में उन तमाम लक्ष्यों को हासिल कर लिया जाएगा जो पिछले वित्त वर्ष के दौरान सात निश्चय में को पूरा करने के लिए दिया गया था। तो इस बजट को लेकर पूरी तरीके से जो सत्ता पक्ष है वो उत्साहित नज़र आ रहा है, उसे एक समेकित बजट बता रहा है, एक शानदार बजट बता रहा है और बिहार के विकास के लिए ज़रूरी योगदान करने वाला बता रहा है। वहीं विपक्ष इस बजट को लेकर सवाल खड़े कर रहा है, तमाम तरीके के सवाल उठाए जा रहे हैं। इस बजट के दौरान विधानसभा के भीतर विशेष राज्य के दर्जे की बात कही गई, शराब का मुद्दा उठाया गया और ये भी कहा गया कि अब शराब से जो आय हो सकती थी उस पर कहीं ध्यान नहीं दिया जा रहा है। वहीं वित्त विभाग का सबसे बड़ा जो खर्च है वो पेंशन जैसी स्कीमों में जा रहा है। राज्य सरकार ने लगातार नौकरियां दी हैं जिसमें एक बड़ा खर्च जो है वो जो है राज्य सरकार का इस मद में जा रहा है। तो ऐसे में ये पूरा जो बजट है लोगों के लिहाज से बनाया गया है, ऐसा कहना वित्त मंत्री का है, लेकिन जो विपक्ष है वो लगातार इस पूरे बजट को लेकर सवाल उठा रहा है, वो कई तरह के सवाल पूछ रहा है और उसका कहना है कि हालांकि गांवों का विकास में जिस तरीके से आ, आ, सरकार को विकास किया जाना चाहिए था, करना चाहिए था, वो विकास नहीं हो पाया है। वहीं नल जल योजनाओं के ऊपर भी जो लोगों को सुविधा पहुंचाने वाली योजनाएं हैं उस पर जो उनका ध्यान नहीं गया, उसमें घोटाले हो रहे हैं और जो पानी के पाइप्स हैं लगाए जा रहे हैं वो लोगों तक नहीं पहुंच पा रही है, इस बात का सवाल उठाया है। गांवों को रोशन करने की योजना के मद में भी जो ग्रामीण विकास के लिए पैसे दिए गए वो खर्च किए जाएंगे, सोलर लाइट्स लगाए जाएंगे और सोलर लाइट के ज़रिए जो है गांव को रोशन किया जाएगा। गांव के सड़कों के निर्माण की तरफ राज्य सरकार का ध्यान है और यही बात वित्त मंत्री ने कही कि पूरी तरीके से गांवों को चकाचक किया जाएगा और हर तरीके से जो स्किल डेवलपमेंट के जो प्रोग्राम हैं उसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाया जाएगा ताकि जो बिहार के युवा हैं उन्हें रोज़गार देने योग्य, रोज़गार के काबिल बनाया जा सके। लेकिन विपक्ष इस पर हमलावर था। विपक्ष ने पूरी तरीके से ये कहा कि सरकार अपने 19 लाख रोजगार का वादा भूल गई है, वहीं स्किल डेवलपमेंट की बात कही जा रही है, स्किल डेवलपमेंट पर खर्च किया जा रहा है। तो ये पूरी खबरें थी कि आज किस तरीके से विधानसभा का सत्र चला और किस तरीके से बजट पेश हुआ। नवभारत के लिए केशव सुमन सिंह, रमन के साथ।